नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही है। जो खबर आ रही है ये डिफेंस सेक्टर की मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड आ रही है। दरअसल बात यह है कि भारत में राफेल का प्रोडक्शन किया जाएगा, यानी कि भारत में राफेल बनेंगे। आइए दोस्तों समझते हैं कि पूरी खबर है क्या। दरअसल दोस्तों, फ्रांस की कंपनी दसॉल्ट है जो राफेल फाइटर जेट को बनाती है, जो लड़ाकू विमान है। इसको बनाने का काम दसॉल्ट का है। दसॉल्ट के राफेल जो ये हैं पहले इतने ज़्यादा नहीं बिकते थे, इसको जब से भारत ने ख़रीदा है तो इसके तब से ख़रीदने के लिए बहुत से और भी देश आगे आ गए हैं। उन्होंने राफेल कंपनी, ये राफेल के लड़ाकू विमान खरीदने के लिए दसॉल्ट कंपनी को बहुत ऑर्डर दे दिए हैं। अभी इनके पास जो ऑर्डर लगे हुए वो 270 राफेल ऑर्डर की डिलीवरी करने का है, जो इनके पास प्रोडक्शन कैपेसिटी है नहीं, ये उसकी मैन्युफैक्चरिंग अभी कर नहीं पा रही है कंपनी। तो इसकी वजह से ये हाथ से ना इनका ऑर्डर चला जाए, तो ये चाहते हैं कि इसकी किसी ना किसी तरह से डिलीवरी करी जाए, क्योंकि डिफेंस सेक्टर में क्वालिटी बहुत मैटर करती है, लेकिन क्वालिटी में थोड़ा बहुत कंप्रोमाइज़ हो जाता है। पैसा उतना मैटर नहीं करता है किसी भी हथियार का, लेकिन हथियार की डिलीवरी की टाइमिंग बहुत मैटर करती है। टाइम से अगर डिलीवरी नहीं हो पाती है तो उसकी डिफेंस मार्केट बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। इसका बहुत अच्छा उदाहरण है रसिया। रसिया अपने डिफेंस इक्विपमेंट उसके बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन वो टाइम पे डिलीवरी नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से वो अपनी मार्केट को धीरे-धीरे खोता चला गया। आज उसकी बहुत अच्छी सेल नहीं होती है। इवन आप ये समझ लीजिए कि रसिया से लोग तब भी खरीदते थे हथियार जबकि अमेरिका ने सैंक्शन लगा रखे थे, लेकिन लोग फिर भी खरीदते थे। कई ऐसे देश थे जो खरीद रहे थे। तो दोस्तों, इसे दसॉल्ट कंपनी ने भारत की रिलायंस कंपनी के साथ एक कंपनी बनाई है भारत में, डी आर ए एल जिसका शॉर्ट फॉर्म है, दसॉल्ट रिलायंस एरोस्पेस लिमिटेड। ये इसकी एक यूनिट नागपुर में खोली जा रही है, जिसपे इसका प्रोडक्शन किया जाएगा राफेल का। और दोस्तों, ये जब प्रोडक्शन हो जाएगा तो यहीं से ये बनेगा और यहीं से Export होगा। सो इससे भारत का भी बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे हमारा खजाना भी भरेगा, हमा-, हमारी इनकम होगी। और दूसरी, इससे हमारे जो फ्रांस के रिश्ते हैं वो और भी ज़्यादा मजबूत हो जाएँगे। दोस्तों, हमें भूलना नहीं चाहिए कि फ्रांस यूएन में परमानेंट सीट होल्ड करता है। जो फाइव परमानेंट मेंबर हैं उसमें फ्रांस भी है। तो कहीं ना कहीं फ्रांस हमारे लिए बहुत ज़रूरी भी है, क्योंकि रसिया का हम उतना ज़्यादा नहीं मान सकते हैं कि रशिया हमारा हर जगह साथ देगा ही देगा, क्योंकि वो कहीं ना कहीं चीन के दबाव में भी अब आ चुका है। इसलिए फ्रांस हमें बहुत ज़रूरी है, जो हमारी हर तरह से मदद करता है। तो दोस्तों देखना होगा कि अब इससे हम और कितना फ़ायदा उठा पाते हैं, क्योंकि प्रोडक्शन होना अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि डिफेंस की टेक्नोलॉजी देना ये छोटी चीज़ नहीं है किसी भी देश के लिए। अब हमें ये मिल रही है, चलिए बहुत अच्छी बात है। ये हर तरह से अच्छा ही अच्छा है, क्योंकि पैसे भी कमाएंगे, टेक्नोलॉजी भी मिलेगी और कहीं ना कहीं डिफेंस के सेक्टर में भारत का ही नाम होने वाला है। और फ्रांस के साथ जो दोस्ती है वो तो अच्छी होगी होगी। चलिए दोस्तों, इससे कुछ और अपडेटेड न्यूज़ आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।